नमस्कार मित्रों, राशि रत्नों की श्रृंखला में एक बार फिर हम आपका स्वागत करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं चमत्कारी रत्न पन्ना के बारे में। पन्ना रत्न जिसे अंग्रेजी में एमरल्ड कहते हैं, यह रत्न रत्नों में बहुत ही प्रचलित रत्न है। बुध ग्रह का रत्न दिखने में बेहद सुंदर हरे रंग का आकर्षक रत्न है। दोस्तों, अगर आपको वाणी दोष है, अगर आपको व्यापार में लाभ प्राप्त नहीं हो रहा, अगर आपकी बुद्धि भ्रमित है, तो समझिए कहीं ना कहीं आपकी जन्म पत्री में बुध ग्रह कमजोर है और बुध ग्रह को मजबूती प्रदान करने के लिए आपको पन्ना रत्न धारण करना चाहिए। लेकिन मित्रों, किसी भी रत्न को धारण करने पर उसके लाभ तभी होंगे जब वह रत्न ओरिजिनल हो, सही विधि विधान से धारण किया जाए। तो आप बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि इस वीडियो में हम पन्ना रत्न से जुड़ी सभी जानकारी आपको बताने की कोशिश करेंगे कि पन्ना रत्न कैसे धारण किया जाए, किसे धारण करना चाहिए, कब धारण करना चाहिए, किसे धारण नहीं करना चाहिए, किस उंगली में धारण करना चाहिए, इसके फायदे क्या हैं। दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा जरूर हो सकता है, किंतु हमेशा की तरह यह हमारा आपसे वादा है कि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद पन्ना रत्न से जुड़ी हुई सभी सवालों के जवाब हम आपको दे पाएंगे। विशेष अनुरोध मित्रों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, जिससे अन्य लोगों को भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का आइकन जरूर दबाइए, ताकि भविष्य में जब भी हम इस तरह की रत्नों से जुड़ी किसी भी तरह की कोई जानकारी दें तो वह आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप उसका लाभ प्राप्त कर सके। दोस्तों, आइए जानते हैं पन्ना रत्न के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे पन्ना रत्न पहनने के फ़ायदों के बारे में। तो आइए जानते हैं पन्ना रत्न पहनने के फ़ायदे क्या हैं। तो सबसे पहले पन्ना रत्न बुद्धि को तेज करता है, पन्ना रत्न यादाश्त को तेज करता है। फिर पन्ना रत्न मन की चिंताओं को दूर करके मानसिक शांति प्रदान करता है। पन्ना रत्न पहनने से व्यापार में आर्थिक लाभ प्राप्त होता है। पन्ना रत्न पहनने से की बातचीत करने की शैली में प्रभाव आता है, उसके वाणी से संबंधित सभी दोष दूर होते हैं। पन्ना रत्न पहनने से त्वचा संबंधी रोग भी दूर होते हैं। तो दोस्तों, यह थे पन्ना रत्न पहनने के कुछ फायदे। किंतु दोस्तों, ये फायदे जब भी होंगे जब भी हम एक असली पन्ना रत्न धारण करें और एक सर्टिफाइड लैब से प्रमाणित रत्न धारण करें। तो दोस्तों, अगर आपको एक विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न चाहिए तो आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पे हमारे नंबर दिए हैं। दोस्तों, पन्ना रत्न हरे रंग का एक बहुत ही चमत्कारी रत्न होता है, जो कि अपने चमत्कारी शक्तियों के लिए और सुंदरता के लिए बेहद प्रसिद्ध है। दोस्तों, पन्ना रत्न अपनी सुंदरता के कारण आभूषणों में बहुत अधिक काम में लिया जाता है। पन्ना रत्न विश्व में कई जगह पाया जाता है, जिनमें मुख्यतः जाम्बिया, ब्राजील, कोलंबिया, रशियन सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले पन्ने हैं। इसके अलावा भारत और पाकिस्तान में भी कई जगह पन्ना रत्न पाया जाता है, जिनमें पाकिस्तान की स्वात घाटी का पन्ना विश्व प्रसिद्ध पन्ना है, जिसकी क्वालिटी विश्व की उच्चतम क्वालिटियों में आती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं पन्ना रत्न के विकल्प, पन्ना रत्न की पहचान। तो दोस्तों, पन्ना रत्न एक काफ़ी महंगा रत्न है, इसलिए जिन लोगों की क्षमता पन्ना रत्न पहनने की नहीं होती है वे पन्ने रत्न के विकल्प के रूप में बाजार में कई रत्न पाए जाते हैं जिन्हें धारण करते हैं। इनमें सबसे प्रमुख है ओनेक्स, जो कि बाजार में सबसे अधिक मात्रा में प्रचलित है। उसके अलावा फ्लोराइड है और कई अन्य रत्न भी हैं। दोस्तों, अगर हम पन्ना रत्न की पहचान की बात करें तो आजकल बाजार में कई तरह के रत्न आ गए, जिस कारण किसी भी रत्न की अपनी आंखों से पहचान करना काफ़ी मुश्किल हो गया। इसलिए सबसे अच्छा है कि जब भी आप कोई भी रत्न खरीदें तो एक विश्वसनीय व्यक्ति से, विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न ही खरीदें। अगर उसके लिए आप चाहें तो हमसे भी रत्न खरीद सकते हैं, जिसके लिए आप स्क्रीन पर दिए गए हमारे नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे पन्ना रत्न किन्हें धारण करना चाहिए। तो दोस्तों, सर्वप्रथम जिनके जन्म पत्र में बुध उच्च का हो, लाभदायक स्थिति में हो, उन्हें पन्ना रत्न धारण करना चाहिए। दूसरा, मिथुन एवं कन्या राशि वालों के लिए पन्ना रत्न विशेष फलदायी होता है, इन्हें पन्ना रत्न धारण करना चाहिए। तीसरा, वृषभ, मकर, तुला और कुंभ राशि वालों के लिए भी पन्ना रत्न लाभदायी होता है, इन्हें भी पन्ना रत्न धारण करना चाहिए। सिंह, धनु एवं मीन लग्न वाले लोगों को विशेष परिस्थितियों में और उचित ज्योतिष सलाह से पन्ना रत्न धारण कर सकते हैं, अन्यथा इन्हें पन्ना रत्न धारण करने से बचना चाहिए। अब बात करते हैं कि पन्ना रत्न किसे नहीं पहनना चाहिए। तो दोस्तों, जिनकी भी जन्मपत्री में बुध नीच का हो, नुकसानदायक स्थिति में हो, उन्हें पन्ना रत्न धारण नहीं करना चाहिए। मेष, कर्क एवं वृश्चिक लग्न वाले कभी भी पन्ना रत्न धारण नहीं करें। सिंह, धनु एवं मीन लग्न वाले व्यक्तियों को भी पन्ना रत्न धारण नहीं करना चाहिए, किंतु कुछ विशेष परिस्थितियों में अगर जरूरी हो तो उचित ज्योतिष सलाह से ही पन्ना रत्न धारण करना चाहिए। कोई भी रत्न हमें तभी फायदा करता है जबकि हम उसे पूर्ण रूप से उचित विधि विधान से धारण करें। तो दोस्तों, क्या है पन्ना रत्न धारण करने की विधि, आइए जानते हैं। तो पन्ना रत्न हमेशा कनिष्ठा उंगली में पहना जाता है, जो कि हमारी सबसे छोटी उंगली है, जिसे हम चिटकी उंगली भी कहते हैं। शुक्ल पक्ष में बुधवार के दिन सूर्योदय के पश्चात इसे धारण करना चाहिए। सर्वप्रथम पन्ना रत्न से बनी अंगूठी या पेंडल को पंचामृत से शुद्ध करके उसे अभिषेक करके उसके बाद में गंगा जल से उसका अभिषेक करे और बुद्ध देव के नाम से दीपक जला के अगरबत्ती करे और धूप अगरबत्ती करने के बाद पश्चात बुद्ध देव के मंत्र का 108 बार जाप करें। और बुद्ध देव का मंत्र है ओम बुध बुधाय नमः। जिस दिन पन्ना रत्न धारण करें उस दिन कोई भी ग्रहण, कोई भी अमावस्या न हो, इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए। यह थी बुध ग्रह के रत्न पन्ने से जुड़ी समस्त जानकारी कि पन्ना रत्न कब धारण करे, कैसे धारण करे, किस दिन धारण करे, कौन धारण करे, किसे धारण नहीं करना चाहिए, किस क्या इस पन्ना रत्न धारण करने के फायदे हैं। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको ये जानकारी लाभप्रद लगी होगी और आप इसका लाभ जरूर उठाएंगे। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं बुध ग्रह के रत्न पन्ने को धारण करना, आपकी भी जन्मपत्री में पन्ना रत्न लाभदायक स्थिति में है, उच्च का है, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपको विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न उपलब्ध करवाते हैं। इसके लिए आप स्क्रीन पर दिए गए हमारे नंबरों पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।